हेलो दोस्तों, मैं हूं प्रतीक। अगर आप Edge Glass Replacement सीखना चाहते हो तो ज्वाइन पे क्लिक करके हमारा जो Edge Glass Replacement का एडवांस कोर्स है उसे आप बाय कर सकते हो और घर बैठे ही आप Edge Glass Replacement सीख सकते हो। सैमसंग एस एट प्लस की डॉट वाली स्क्रीन नई टेक्नोलॉजी की मदद से किस तरीके से आप रिपेयर कर सकते हो, इसका मेथड हम आज जानेंगे। सबसे पहले आपको एक डायमंड ब्लेड चाहिए इस तरीके का। ग्लास को कुछ इस तरीके से आपको स्क्रैच कर देना है। स्क्रैच करने के बाद आपको एक स्पेशली जो लिक्विड आता है वो यहाँ पे अप्लाई करना है इस तरीके से। उसके बाद ये ऐसा एक ट्रांसपेरेंट ग्लास आता है, इसको ये स्क्रीन के ऊपर इस तरीके से फिक्स करना होगा। ये ग्लू अच्छी तरीके से फैल जाए उसके बाद हमें ये कॉर्नर्स जो है वो यूवी लाइट की मदद से ड्राई कर देना है। ये ग्लू जो है वो ड्राई हो जाएगा। उसके बाद हमें फाइनली ये जो बड़ी मशीन आती है ये पूरी एलसीडी जो होती है उसमें ड्राई हो जाएगी। इस तरीके का आपको सेपरेटर यूज़ करना है। स्क्रीन यहाँ पे इस तरीके से फिक्स करनी है। टेम्परेचर सेट करना है 75 से 80। ये लॉक घुमाने पर ये फ्रेम जो है वो ऐसे ऊपर आती जाएगी। हालांकि इसमें 5 से 10 मिनट का वक्त लग सकता है। आप इस पर थोड़ा सा लिक्विड का भी प्रयोग कर सकते हो तो स्क्रीन जो है वो बहुत ही ईजी रिमूव हो जाएगी। ये स्क्रीन फ्रेम से इस तरीके से अलग हो चुकी है। उसके बाद हमें एक बार चेक करना होगा स्क्रीन वर्किंग है, इस पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ये चेक कर लेते हैं। इस पर डॉट जो है वो मैंने वीडियो में पहले से ही बताया था, यहाँ पे एक छोटा सा डॉट है। ग्लास रिमूव करने के लिए हमें ऐसे यहाँ पे दो प्लास्टिक ओसी के जो सॉफ्ट पेपर होते हैं ये कॉर्नर पे इस तरीके से लगाने हैं और उसके बाद वायर एंटर करनी होगी। इस तरीके से ग्लास जो है वो स्क्रीन से अलग हो जाएगा। ये क्लीन, क्लीन हो चुकी है जो स्क्रीन है। उसके बाद प्रोसेस आता है लेमिनेशन का। जो साइज़ का ग्लास होता है उसी साइज़ की हमें ब्लैक रबर चाहिए होती है। जो ब्लैक सॉफ्ट रबर आती है वही आप यूज़ कर सकते हो। स्क्रीन को इस तरीके से बाहर रखना बहुत ही ज़रूरी है ताकि उसका जो फ्लैक्स साइड है वो डैमेज ना हो। वाई एम जे मशीन में हमने इस तरीके से स्क्रीन को रखा हुआ है। ये सारी मशीन की सेटिंग्स की हुई है हमने। हम इसे मैनुअल मोड पे पंच करेंगे। ये मशीन की जो है वो सेटिंग्स है सारी। वैक्यूम स्टार्ट करने के बाद आपको ये मशीन का जो सिलेंडर है उसको सिर्फ ग्लास पे टच करना होगा 5 से 10 सेकंड के लिए। उसके बाद स्क्रीन इस तरीके से पंच की जाएगी।
पंचिंग कंप्लीट होने के बाद कुछ स्क्रीन इस तरीके से दिखेगी। इसमें से छोटे से बबल है, ये बबल रिमूवर में रिमूव होंगे। दो से तीन मिनट में या पाँच मिनट में बबल रिमूव हो जाने चाहिए, तो ही आपकी स्क्रीन परफेक्ट लेमिनेशन गिनी जाएगी। उसके बाद हमें फाइनल यूवी क्योर मशीन में रखना होगा उसको एक से दो मिनट के लिए, तो स्क्रीन में जो रिटर्न एयर बबल आते हैं वो नहीं आएंगे। ये स्क्रीन जो है उसको फाइनली चेक करेंगे। ये स्क्रीन ऑन हो चुकी है और बिल्कुल सही तरीके से इस पे ग्लास फिट हो चुका है। डॉट जितना था उतना ही साइज़ का वहीं पे है। तो ये जो मेथड है इससे आप स्क्रीन जो है वो बहुत ही सेफ़, इजी और फास्ट लेमिनेशन कर सकते हो। थोड़ी की इसमें प्रैक्टिस की ज़रूरत आपको होगी। बहुत ही जल्द मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.